बिहार सरकार का ये कतम बाक कई सराहनी ये है, तारिफ होनी चाहिए, क्या है ये आगे बताएंगे, लेकिन उसे पहले आपको बता दें, कि बिहार में जनता को हो रही परिसानी और अधिकारियों के लापरवाही, सरकार की बिना तयारी के जमिन सर्वे का काम शुरू करवाना अब ये सारा मामला पहुंच चुका है पटना हाई कोट पटना हाई कोट से क्या रियक्सन आएगा जमीन सर्वे में क्या आदेश आएगा रोक लगेगी या क्या कुछ होने वाला है ये जब आएगा तब हम आपको अपडेट करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करके विल आइकन को प्रेश कर ले लेकिन बिहार सरकार का ये आदेश बहुत अच्छा है बिहार में बहुत से ऐसे लोग हैं जो इसलिए परिसान है कि उस परिसानी का बज़ा है अधिकारी करमचारी, CEO और Computer Operator अब यहाँ पर एक सवाल है उन तमाम अधिकारियों से कि जो अधिकारी सरकारी ड्यूटी के लिए सरकारी नोकरी के लिए अपलाई करते हैं तो जिस भी भाग में वो अपलाई करते हैं उसकी तयारी करते होंगे अब अगर कोई Computer Operator के लिए अपलाई किया नोकरी चाहिए सरकारी नोकरी चाहिए तो आपने तयारी तो किया होगा ना तो जमीन का पेपर में खाता नंबर क्या है पलोट नंबर क्या है नाम क्या है यह गलत कैसे चड़ जाता है अब कहेंगे कि इंसान है कुछ गलती हो जाता है चलिए मान लेते हैं कुछ गलती हो सकता है लेकिन कुछ हो सकता है यहां तो सौ में पंचानमें लोग परिसान है तो अगर आप सक्षम नहीं है इस काम के लिए तो आपको नोकरी क्यों चाहिए एक बात दूसरी बात यह है कि नोकरी के लिए पहले यह अपलाई करेंगे नोकरी लेंगे इसके बाद सरकार के उपर प्रेसर बनाने के लिए हर्ताल करेंगे तनखा बढ़ाएंगे बढ़वाने के लिए यह सब करते हैं लेकिन ड्यूटी क्या करते हैं यह होता क्या है किसी भी दस्ताबेज को अपलोड करना है सामने आ गया पिस्तेदार का फोन आ गया फोन पे बात करते करते काम हो रहा है बात करते करते काम क्या होगा गलत होगा या सही होगा लापरवाई है या नहीं है तो सरकार का ये कदम सरकार ने असफ़स्ट का है कि जो भी अधिकारी कम्प्यूटर अपरेटर हो, CEO हो, जो भी है और मान लिया जाए कि आज जिस ब्लॉक में उसका ड्यूटी है पहले कहीं और था और वहाँ से गलती करके आया है ट्रांसफर हो गया है तो वहाँ जो गलती किया है उसका भी डेटा कलेक्ट किया जा रहा है कि जो गलती है वो गलती किसने किया है आज वो कहां है रिटायर हो गया या कहीं ड्यूटी कर रहा है यानि ये तमाम डेटा अगर इसमें सही में मानदारी से बिहार सरकार काम करे न तो उन तमाम ब्रस्ट अधिकारियों की पोल पट्टी खुल जाएगी और ये बिहार में जो जमीन सर्वे का काम बिहार सरकार के दोरा किया जा रहा है हम समझते हैं बहुत बेतर है बहुत अच्छा है जानते ही से क्या हो रहा है जमीन का पेपर तो अपडेट होगा ही जो बरसों से दसकों से 30-40 बरसों से जो काम नहीं हो पाया था वो बिहार सरकार के दोरा कर दिया जाएगा ये बहुत बेतर है परसानी है लेकिन बेतर है लेकिन साथ ही बिहार सरकार के सामने एक और बड़ा खुलासा ये हो गया कि जो भरस्ट अधिकारी जो दाखिल खारिज के लिए या फिर इंटरनेट पे अपलोड करने के लिए किसानों को जमीन मालिकों को जो परिसान करता था ये बाते सरकार तक नहीं पहुँच पाती थी सरकार को अब ये सब पता लग गया कि अधिकारी क्या करते हैं और कैसे करते हैं किस तरह से लोगों को परिसान किया जाता है लटकाया भटकाया जाता है अकेले पटना जिला में 32-100 मामले पेंडिंग है दाखिल खारिज के और पुरा बिहार का अगर आकड़ा निकाला जाए तो समझ लिजे कड़ोरों में ये मामला जा सकता है इतने लोग परिसान है तो ये मामला सामने नहीं आता अगर ये जमीन सर्वे का काम नहीं होता तो ये भी सामने आ गया और इतना ही नहीं 10,000 से 20,000 रुपे तक इस समय लोगों से वसुला जा रहा है खतियान और जिनका केवाला का पेपर फट गया, पुराना हो गया, खो गया उनसे उनको जमा तो करना पड़ेगा अगर वो रिकाउडरों में जा रहे हैं तो इतना पैसा उनसे बसुला जा रहा है आववैध तरीके से दलालों के दुआरा ये सारा डेटा, सारा जानकारी बिहार सरकार के पास पहुँच गया और बिहार सरकार ने एकसन ले लिया है बीजेपी के नेता दिलिप जैसवाल बिहार के रजस्व भूमी सुधार मंत्री हैं और वो जो काम कर रहे हैं बिहार में इस समय तारिफ के काविल है नितीश कुमार के नित्रित में ये जो काम चल रहा है हलाकि बिहार सरकार की कमी है, तैयारी नहीं है लेकिन जो बिहार सरकार का ये काम है और जिस तरह से एकसन लिया जा रहा है कोई कुछ भी कहे लेकिन अगर सरकार अच्छा काम करे तो उसकी तारिफ होनी चाहिए अब उन तमाम अधिकारियों को लाइन हाजिर किया जाएगा कि आपको हमने रखा था बियार सरकार का ये सवाल है कि आपको हमने computer operator के रूप में salary दिया, duty दिया, फिर ये लापरवाही कैसे हुई, कैसे अगर आप सक्षम नहीं हैं, तो रिजायन दो हम दूसरा operator रखेंगे, बहुत पढ़े लिखे बिहार में हैं, line में खड़े हैं, नौकरी के लिए, और ये भरश्ट लोग नौकरी लेकर बैटे हैं, और जनता को परिसान कर रहे हैं, CEO, जिसके जिम्मेवारी पे पुरा परखंड का जमीन होता है, इतनी लापरवाही, इतनी लापरवाही, कैसे बरदास किया जाएगा, तो ये मामला नहीं खुलता, अगर ये जमीन सर्वे का काम नहीं होता, लोग, लोग को, बह अगर था भी, तो वो चुप थे, कि चलो जब देखा जाएगा, जब जरूत पड़ेगा तब, लेकिन ये अचानक से जब जमीन सर्वे का काम आया, लोग, दफ्तरों के चक्कर लगाने लगे, और सारा पोल पट्टी खुल गया, किस तरह से वरस्टाचारी किया जा रहा है किस तरह से गलत दस्तावेज अपलोड किया जा रहा है, और जनता का कोई गलती नहीं है, मान लिया जाए, अधार कार बन रहा है, तो अधार कार बनाने वाले जो अधिकारी बैठे हैं, पड़े लिखे हैं, उसको अच्छी तरह से चेक करते हैं, तब जाकार अपलोड करते हैं और अगर गलती होती है तो एक का दुख का ऐसा नहीं कि परखंड में 32-32 मामले पेंडिंग पड़ जाए 32-32 मामले गलत चड़ जाए तो फिर आप किस बात का किस काम का आप नहीं है इस लाएक तो बिहार सरकार जो एक्षन ली है कि वो तमाम अधिकारी नपेंगे जो लापरवाही करके इधर उधर चले भी गए हैं नोकरी में या फिर जो नोकरी से रिजाइन कर दिये हैं या फिर रिजाइन करने वाले भी और रिटायर होने वाले भी सभी इंसन ले रहे हैं अभी और जो गलती आपने किया है वो सुधारना पड़ेगा लेकिन सबसे मुखे बात यह है कि इस पे इमांदारी से काम होनी चाहिए और जनता अगर जागरुक हो तो काम इमांदारी से ही होगा अगर कहीं भी आपसे एक पैसा नाजाज मांगा जाए त देते हैं इसलिए इन भरस्ट अधिकारियों का मनोवल बढ़ता है आपको बिरोध करना है उसका तब आप कहेंगे कि जल्दी काम कराने के लिए दे देते हैं तो जल्दी काम कराने के लिए अगर आप देते हैं तो वो लेते हैं फिर मामला तो वहीं का वहीं रह गया तो ज खतम तो नहीं हो सकता है क्योंकि कुछे जनता की भी कमी होती है जैसे कुछ गलत चीजों को अपलोड कराना है, कुछ गलत काम कराना है तोहां पर तो रिश्वत देंगे ही, पूरी तरह से ये खतम नहीं हो सकता है लेकिन इसमें 75% तक कमी लआया जा सकता है अगर बिहार की जनता, पुरे देश की जनता चागरूख हो जाए अपने अधिकारों के प्रती, अपने फर्ज के प्रती और वो तमाम अधिकारी जिनका पेट नहीं भरता है न, सैलरी से ऐसे अधिकारियों को रिजाइन कर देना चाहिए और कैसे लोग हैं ये, जो अपने परिवार को अवैद तरीके से पैसा कमाकर रोटी खिलाते हैं अलकि इस तरह के पैसा कमाने वाले कभी सुखी नहीं रह सकते हैं क्योंकि उनके घर में अगर ज़्यादा पैसे आएंगे अवैद तरीके से तो CBI-ED का रेट तो बाद में पढ़ेगा जैसा कि बिहार में अभी कई जगा पे रेट पढ़ा है लेकिन उस घर में दवा और अस्पताल का चक्र लगता रहेगा ये भी एक कुद्रत का कानून है बले ही भारत के बने कानून में वो बच जाए लेकिन कुद्रत का जो कानून है उससे बचना मुस्की लेवाई है आपने भी देखा होगा अपने आस पास तो भीहार सरकार के इस काम के लिए तारिफ होनी चाहिए और अगला प्रेट आने तक चैनल को सब्सक्राइब करके वे लेकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर लेए और अगर ये रिपोर्ट आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें और सेर जरूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये खबर पहुँचे लोग जागरुकों अपने फर्ज अपने करतब के प्रती नमस्कार जैन तैंक यू